कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, और मैं आपको बड़े प्यार से समझाऊंगा मेरे दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा प्यारे भाई, बहुत बहुत प्यार से सुनिएगा। सुनो बच्चों, देखो एग्जाम्पल से ही समझाता हूं, हर चीज एग्जाम्पल समझाना आसान है। जैसे अगर ratio बराबर है मेरे प्यारे भाई, सुनिएगा, जैसे मैं आपके सामने एग्जाम्पल लेता हूं, पहले नॉर्मल एग्जाम्पल लूंगा फिर वेरिएबल में समझा देंगे। जैसे तीन बटे पांच बराबर होता है मेरे दोस्तों छह बटे दस के, दोनों में कोई फर्क तो नहीं है, दोनों में कोई फर्क तो नहीं है। तीन बटे पांच और छह बटे दस बराबर हैं, आप बोलोगे हाँ जी सर बराबर हैं। तो अगर मेरे प्यारे भाई बस दुगना ही तो हो गया, ऊपर नीचे दो, जो रेश, ये भी तीन बटे पांच ratio, ये भी तीन बटे पांच ratio है। अगर पांच से भी गुणा कर दे तो पांच तिया पंद्रह, ये पांच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, ये भी तीन बटे पांच ratio है मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये तीनों ही ratio बराबर है, इसका मान भी तीन बटे पांच है, ये भी तीन बटे पांच है, इसको पांच से काट लेंगे, ये भी तीन बटे पांच है। अगर मेरे प्यारे भाई ये तीनों ratio बराबर हैं तो ये तो बराबर है मेरे प्यारे भाई, सवाल में ये दिया हुआ है, ये कंसेप्ट हम जानते हैं, तीनों इक्वल हैं। तो बच्चों जो एक्शन आप अंश में करोगे सेम वही एक्शन अगर हर में किया जाए तो भी ये बराबर ही रहेंगे। एक बच्चा कहता है सर इनके अंश जोड़ दो, अंश, तो अगर आप इनके अंश जोड़ोगे न्यूमरेटर तीन प्लस छह प्लस पंद्रह, अंश आपने जोड़ दिया, आपने जो एक्शन न्यूमरेटर में किया सेम वही डिनोमिनेटर में करना है। अगर आप इनके हर जोड़ोगे मेरे प्यार में पांच प्लस दस प्लस पंद्रह, तो भी ये बराबर ही रहेगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे? ऐसे इसलिए मेरे बेटे, ये बताओ ये कितना ratio है तीन बटे पांच, बताओ ये कितना ratio है तीन बटे पांच, बताओ, सॉरी यहां पे पच्चीस है, यहां पे कितना है पच्चीस, ये कितना ratio है तीन बटे पांच, तो तीन बटे पांच का ratio हर जगह मेंटेन है। अगर आप ऊपर से तीन कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में बचेगा वन प्लस टू प्लस फाइव, नीचे से अगर पांच कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में बचेगा वन प्लस टू प्लस फाइव। ये चीज ऊपर नीचे मैंने सेम एक्शन किया था, सेम एक्शन करने की वजह से चीज कट जाएगी, ratio तीन बटे पांच ही आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर इतनी मामूली सी बात थी, आज तक हमें पता ही नहीं चली। अगर आप जो एक्शन अंश में करोगे सेम वही एक्शन मेरे प्यारे भाई हर में किया जाए तो ratio बराबर ही रहेगा। एक बच्चा कहता है सर मैं ऐसे नहीं करूंगा, मैं आपकी बात नहीं मानता, मैं मेरे दोस्तों अभी तीन, मैं छह को घटाऊंगा, पंद्रह को जोड़ूंगा, मैं दूसरी फ्रैक्शन को घटाऊंगा। तो मैंने बोला ठीक है भाई तू ऐसा कर ले, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। तो जो एक्शन आपने अंश में किया है बच्चों, सेम वही एक्शन आपको हर में भी करना है। पांच माइनस दस प्लस पच्चीस, अभी भी ये ratio तीन बटे पांच ही रहेगा। बस शर्त यह है कि जैसा एक्शन ऊपर कर रहे हैं वैसा ही नीचे करना है, क्योंकि ये भी तीन बटे पांच का ratio मेंटेन है, ये भी तीन बटे पांच का ratio मेंटेन है, ये भी तीन बटे पांच का ratio मेंटेन है, तो पूरा ratio भी तीन बटे पांच ही होगा। क्लियर है? ये बात मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाई, ठीक है ना। अगर मेरे दोस्तों ये बात वेरिएबल में हो कि जैसे ए बटे बी बराबर सी बटे डी बराबर ई बटे एफ बराबर जी बटे एच, ये सारे ratio मेरे दोस्तों आपके सामने यहां पे दिए, सारे ratio बराबर हैं, ए बटे बी बराबर सी बटे डी बराबर ई बटे एफ बराबर जी बटे एच। अगर ये ratio मेरे दोस्तों इक्वल हैं तो जो एक्शन आप अंश में करोगे सेम वही एक्शन आपको हर में करना है। एक बच्चा कहता है सर मैं शुरू के तीनों को जोड़ूंगा, मैं आखिरी को घटाऊंगा, तो मैं कहता हूं टेंशन मत ले भाई मेरे, आप यही कर ले, नीचे भी शुरू के तीनों को जोड़ ले और आखिर को घटा ले, ये बराबर रहेगा मेरे दोस्तों। इन सारे ratio में कोई फर्क नहीं है। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया है। अच्छा एक लेटेस्ट सवाल करवा दूं इस कंसेप्ट पे, लेटेस्ट करवाता हूं। चलो, यदि सुनना मेरी बात को, यदि ए बटे बी बराबर सी बटे डी बराबर ई बटे एफ बराबर दो बटे तीन है, तो, तो P A plus Q C plus R E upon P B plus Q D plus R F बराबर क्या? ये सवाल आपके सामने बच्चों, जवाब दो, कौन करेगा स्टूडेंट? आपके पास इस सवाल को सॉल्व करने के लिए पांच सेकंड है, बनाइएगा। क्या आएगा सवाल में दे रखा है, इसका मान भी दो बटे तीन है, इसका मान भी दो बटे तीन है, इसका मान भी दो बटे तीन है, बराबर दो बटे तीन है। आपसे पूछा है ये, ध्यान से देखो, अगर मैं ए से बी ये देखूं, ये कितना है बच्चों, दो बटे तीन है। बोलो भाई पी से पी कट जाएगा, ये कितना है, दो बटे तीन है। आप बोलोगे हाँ जी सर। बताओ ये कितना है मेरे प्यारे भाई, आप कहोगे सर क्यू से क्यू कट टर्म, ये भी दो बटे तीन है, सी से डी का ratio ये भी दो बटे तीन है। आप मुझे बताओ ये कितना है जरा, तो आर से आर तो हट ही रहा है, ई बटे एफ ये भी दो बटे तीन है, ये भी दो बटे तीन, ये भी दो बटे तीन, ये भी दो बटे तीन, तो पूरा ratio भी दो बटे तीन आएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। एक तो तरीका ये हो गया ऑब्जर्वेशन वाला। दूसरा तरीका मेरे प्यारे भाई ये समझो कि भाई आपके सामने सवाल ये है और आपसे ये पूछा है, यहां भी ए बटे बी है मेरे दोस्तों, क्या है, ए बटे बी है, बस ऊपर नीचे पी से गुणा है, तो यहां भी हम बच्चों पी से गुणा करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी, कर सकते हैं ऊपर नीचे। यहां देखो सी और डी में क्यू से गुणा है, तो हम ऊपर नीचे यहां भी क्यू से गुणा कर सकते हैं। आप बोलोगे सर यहाँ ई और एफ में आर से गुणा है, तो हम यहां भी ऊपर नीचे आर से गुणा कर सकते हैं। भाई साहब अगर ये तीनों ratio बराबर दो बटे तीन है, अगर ये तीनों ratio बराबर दो बटे तीन है, तो अगर आप इन तीनों ratio के अंश को और हर को जोड़ भी देंगे, अंश और हर को जोड़ भी देंगे, तो भी तो ratio दो बटे तीन के बराबर ही रहेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर, एक तरीका ये भी हो गया, बहुत ही अच्छी बात बताई। इसी सवाल में थोड़ा सा चेंज कर देते हैं प्यारे भाई। सवाल आपसे ये पूछ लेता है एग्जामिनर, ये बताइएगा बच्चों जी बच्चों, अब इस सवाल का आप मुझे जवाब दीजिए, करो बच्चों। ये सवाल हमने आपसे पूछा, थोड़ा सा चेंज करके बनाइएगा। यदि ए बटे बी बराबर सी बटे डी बराबर ई बटे एफ बराबर पांच बटे चार है, तो आपसे पूछा है P A square plus Q C square minus E square upon P B square plus Q D square minus F square की वैल्यू क्या होगी। जवाब दीजिएगा, बनाओ। आप कहोगे सर ये तो गड़बड़ है, यहां तो देखो आपको पी क्यू आर पे ध्यान नहीं देना, आपको ध्यान देना ए बी सी पे। ए बी है ना, ये ए सी, यहां पे स्क्वायर हो रहा है तो यहां पे स्क्वायर कर सकते हैं। अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूंगा मेरे प्यारे भाई तो कोई दिक्कत है क्या? आप बोलोगे सर एक पैसे की दिक्कत नहीं, कितना, ये भी पांच बटे चार का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह। अगर आप ध्यान से सुनेंगे मेरे प्यारे भाई, no need to worry here, ये ratio कितना है, पच्चीस बटे सोलह है, ये भी ratio कितना, ये भी पच्चीस बटे सोलह है, क्यों से क्यों कट जाएगा, ये माइनस माइनस ऊपर नीचे दोनों ही है, ये ratio भी पच्चीस बटे सोलह है तो इसका आंसर भी पच्चीस बटे सोलह ही होगा, केवल स्क्वायर ही किया गया है और यहां पर कुछ भी नया नहीं किया गया, तो इसका आंसर पच्चीस बटे सोलह, बस स्क्वायर ही तो हो गया। ये मैंने आपको एग्जाम्पल समझाया, लेटेस्ट है ये सब। आगे इसी पे बेस्ड मैं आपसे सवाल पूछूंगा, कुछ नया नहीं पूछूंगा आप लोगों से। ये बताइएगा बच्चों इस सवाल का क्या आंसर है, बनाओ, बोलो। सुनो, यदि P बटे Q बराबर R बटे S बराबर T बटे U बराबर पांच बटे दो है तो आपसे इसका मान पूछा है। देख पा रहे हैं P Q R पे ध्यान दो, देखा यहाँ पे क्यूब हो रहा है मेरे दोस्तों, ratio ही तो है, बटे मतलब ratio ही तो है, यहाँ A से गुणा है, यहाँ भी A से गुणा है, यहाँ माइनस बी से गुणा है, यहाँ भी माइनस बी से गुणा है, टी क्यूब में C से गुणा है, यहाँ भी C से गुणा है। तो घबराने की बात क्या है, पी क्यूब से Q cube, are cube से एस क्यूब, टी क्यूब से यू क्यूब, ratio तो बराबर ही होगा ना, पांच बटे दो का क्यूब। तो पांच बटे दो का क्यूब मतलब पांच बटे दो ढाई होता है, ढाई का क्यूब आएगा पंद्रह दशमलव छह दो पांच, पांच बटे दो मतलब two point five, two point five का क्यूब फिफ्टीन पॉइंट सिक्स टू फाइव इस सवाल का आंसर है। सभी बच्चे समझ पाए हैं, कोई तकलीफ इसमें नहीं है, आगे चलेंगे, ठीक है भाई। चलो इस सवाल का आंसर क्या होगा आप मुझे करके बताइएगा। 23 नंबर, यदि A ratio B बराबर C ratio D है तो कौन सा ratio A ratio C के बराबर है? बहुत ही बेहतरीन सवाल है मेरे दोस्तों, ये सवाल का सोर्स है CGL 2022 pre, one of the best सवाल प्री का। बोला है यदि A ratio B, A बटे बी बराबर C बटे डी है तो आपसे पूछा है A ratio C क्या होगा। अब मेरे प्यारे भी बात समझने वाली ये है कि अगर आप C को यहां ले आओगे तो A बटे C क्या आ जाएगा, B by D। A बटे C तो मेरे दोस्तों B बटे D आ जाएगा, ये आ जाएगा ना, C को इधर ले आए B ऊपर पहुंचेगा, तो A बटे C का ratio है B बटे D, वो तो मुझे कहीं दिख ही नहीं रहा, B बटे D तो कहीं दिख ही नहीं रहा। अब बच्चे समझेंगे सवाल गलत है, जबकि सवाल गलत है नहीं भाई, ये दोनों ratio आपस में बराबर हैं, बराबर हैं। आपसे पूछा है ए ratio सी, अगर ये दोनों ratio बराबर हैं तो थोड़ा लॉजिकली सोचो, प्लस दिख रहा है ना बीच में, अगर मैं इन दोनों ratio को जोड़ दूंगा तो भी तो बराबर ही रहेगा ना, A plus B upon C plus D तो भी तो बराबर ही रहेगा, अंश अंश जोड़ देंगे, हर हर जोड़ देंगे, यानी कि ए बटे सी किसके बराबर हो जाएगा, A plus B ratio C plus D के बराबर, डी ऑप्शन। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में। देखो प्री में कितना अच्छा सवाल पूछा गया था, ये जो सवाल है सीडीएस के पेपर का पूछा हुआ है, मैं तब से इसको लगातार करवा रहा हूं, वो वन ऑफ द बेस्ट सवाल है। बोला है यदि ए बटे बी प्लस सी, और देखो इस सवाल को 99% लोग गलत करेंगे कंसेप्ट जानने के बाद भी, यदि ए बटे बी प्लस सी बराबर बी बटे सी प्लस ए बराबर सी बटे ए प्लस बी है, यदि ए बटे बी प्लस सी बराबर बी बटे सी प्लस ए बराबर सी बटे ए प्लस बी है, तो आपसे पूछा है कौन सा कथन सत्य है। ईच फ्रैक्शन का मान एक या माइनस एक है, each fraction equal to half और one, each, each fraction equal to half और minus one, each fraction equal to one by two only. 99% बच्चे सवाल का आंसर डी ऑप्शन बताएंगे जो कि है नहीं। पता है कैसे? सुनो मेरे प्यारे भाई, देखो ध्यान से आप अगर मेरी बात को सुने बच्चों, अगर ये तीनों फ्रैक्शन, ये तीनों ratio बराबर हैं तो भाई इन तीनों के अगर मैं अंश में अंश जोड़ दूंगा, हर में हर जोड़ दूंगा तो भी बराबर ही रहेंगे। भाई ये तीनों फ्रैक्शन आपस में बराबर हैं तो किसके बराबर है? अंश में अंश जोड़ देते हैं, A plus B plus C, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। नीचे क्या मेरे दोस्तों, हर में हर जोड़ देते हैं ना, B plus C, C plus A, A plus B, इनको जोड़ देते हैं तो कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चों, twice of A plus B plus C. बच्चों twice of A plus B plus C, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये हो जाएगा अगर मैं इनके जोड़ दूंगा हर। कुछ बच्चे A plus B plus C से A plus B plus C काट देंगे और आंसर बताएंगे एक बटे दो ओनली। बेटा यहां पे ना दो केस बन गए, सवाल में ये तो बोला नहीं गया कि A plus B plus C क्या है, है भाई, बस ये बोल दिया कि ए बी सी कुछ है। यहां पे दो केस बनते हैं मेरे दोस्तों, दो केस, और दोनों के हिसाब से अलग अलग आंसर होगा मेरे प्यारे भाई। बच्चों यदि A plus B plus C का मान जीरो नहीं है, यदि A plus B plus C का मान जीरो नहीं है मेरे प्यारे भाई, नॉट इक्वल टू जीरो, मतलब A plus B plus C की वैल्यू ऐसी है कि जीरो के अलावा अगर A plus B plus C कुछ भी हुआ, one two minus one whatever it is, तो A plus B plus C से A plus B plus C cut जाएगा। तो इस सवाल का आंसर होगा बच्चों एक बटे दो। लेकिन अगर सवाल में डाटा ऐसा सेट किया गया है, सवाल में अगर डाटा ऐसा सेट किया गया है कि a plus B plus C equal to zero हो गया, तो मैंने आपको नंबर सिस्टम में ही सिखाया कि जीरो को जीरो से भाग नहीं किया जा सकता। जीरो बटे जीरो नाम की गणित में कोई चीज नहीं होती, वो अनडिफाइंड होता है। अगर a plus B plus C का मान ऐसा हो गया मेरे प्यारे भाई कि a plus B plus C बराबर जीरो हो गया, देखो अगर a plus B plus C not equal to zero है तो, तो ऊपर नीचे से a plus B plus C cut जाएगा, इस सवाल का आंसर हो गया एक बटे दो। लेकिन अगर सवाल में a plus B plus C बराबर जीरो हो गया तो ऊपर जीरो नीचे जीरो, जीरो से जीरो तो भाग हो नहीं सकता, तो ये जीरो बटे जीरो तो होगा नहीं। तो इस सवाल का आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से समझिएगा मेरे प्यारे भाई। अगर a plus B plus C बराबर जीरो हो गया यहां से b प्लस सी का मान कितना आएगा, b प्लस सी का मान आ जाएगा माइनस का a। ये b प्लस सी की जगह माइनस ए रखेंगे, a को जरा माइनस ए से भाग करेंगे माइनस वन होगा। C प्लस ए की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस का b, b को माइनस बी से भाग देंगे ये माइनस वन आएगा। A प्लस बी की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस का c, c को माइनस बी सी से भाग देंगे ये भी माइनस वन आएगा। यानी कि अगर a plus B plus C बराबर जीरो हो गया तो ईच फ्रैक्शन की जो वैल्यू होगी वो माइनस वन होगी मेरे प्यारे भाई। तो यानी कि इस सवाल के दो आंसर है, या तो ईच फ्रैक्शन एक बटे दो है या फिर ईच फ्रैक्शन का मान माइनस एक के बराबर है। यानी कि सवाल का जो आंसर है वो डी ऑप्शन नहीं है, सी ऑप्शन है। समझ में आ गया क्या आप लोगों को ये बात समझ में आ गई? तो ठीक है, तो यहां पे ना थोड़ा सा एल्जेब्रा का कंसेप्ट इस्तेमाल हो रहा है, एल्जेब्रा का। आपके बात समझ में नहीं आई है तो आगे बढ़ जाओ, इसके पीछे मत पड़ो भाई। अगर ये तीनों फ्रैक्शन बराबर है तो मैंने इन तीनों को ऐड किया। अगर a plus B plus C zero के बराबर नहीं है तो ऊपर नीचे से a plus B plus C cut जाएगा, तब इस सवाल का आंसर आएगा आधा। लेकिन अगर सवाल में डाटा ऐसा सेट हो गया कि a plus B plus C equal to zero है तो जीरो बटा जीरो तो गणित में भाग नहीं होता, तब ईच फ्रैक्शन को अगर गौर से देखेंगे तो हर fraction minus one minus one minus one बन रही है, तो इसकी वैल्यू या तो एक बटे दो होगी या माइनस एक होगी। दो केस बन सकते हैं, हमको हर एक केस को चेक करना है। ठीक है भाई, अगर a plus B plus C zero हो गया तो b प्लस सी का मान कितना आएगा, माइनस ए। यहां b प्लस सी की जगह माइनस ए रखूंगा तो a upon minus A minus one ही तो आएगा। ये फ्रैक्शन भी माइनस वन होगी, ये भी माइनस वन होगी, ये भी माइनस वन होगी मेरे दोस्तों। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ये सवाल दिल्ली पुलिस के पेपर का है 2022 का, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन, जवाब चाहिए मुझे आप लोगों से। करो। फाइंड ए, ए का मान ज्ञात करिए, भी बहुत खतरनाक सवाल है। आपसे पूछा ए का मान क्या होगा यदि x plus y plus z is not equal to zero, x plus y plus z zero के बराबर नहीं है, x upon three x plus y plus z बराबर y upon x plus three y plus z बराबर z upon x plus y plus three z बराबर टू ए है, तो आपसे पूछा है ए का मान क्या होगा। देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये ना मेरे प्यारे भाई बहुत ही ट्रिकी सवाल है। देखो ये फ्रैक्शन बराबर ये फ्रैक्शन बराबर ये फ्रैक्शन, ये तीनों फ्रैक्शन बराबर है। किसके बराबर है? टू ए के बराबर है मेरे प्यारे भाई। आपसे पूछा है यहां पे ए का मान और सवाल में साफ साफ मेंशन कर दिया x plus y plus z is not equal to zero. अगर ये तीनों बराबर है तो आप इनके अंश को जोड़ोगे तो भी तो बराबर ही रहेगा, अंश बटे हर, यानी जो एक्शन अंश में करोगे भाई हर में, यानी कि बराबर किसके आएगा, x plus y plus z upon अपॉन अभी डिनोमिनेटर को जोड़ेंगे तीन एक्स प्लस एक्स चार एक्स प्लस एक्स पांच एक्स आएगा, तो नीचे आएगा बच्चों पांच एक्स प्लस पांच वाई प्लस जेड। जब इसके डिनोमिनेटर हर को जोड़ेंगे तो नीचे क्या आएगा, पांच एक्स प्लस पांच वाई प्लस पांच जेड, जेड प्लस जेड दो जेड प्लस तीन जेड पांच जेड आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। जब सवाल में ये बोल दिया कि x plus y plus z zero के बराबर नहीं है तो कट जाएगा, यानी कि ये कितना हो गया एक बटे पांच, यानी कि ईच फ्रैक्शन का मान एक बटे पांच है। यानी कि टू ए कितना आ गया मेरे दोस्तों, दो ए बराबर क्या आ गया भाई, दो ए किसके बराबर आ गया, एक बटे पांच के बराबर आ गया। अगर दो ए का मान एक बटे पांच है तो ए की वैल्यू कितना है, दो पंजे दस, तो ए बराबर एक बटे दस इस सवाल का आंसर है। बी ऑप्शन यहां से करेक्ट बनता है। ये काफी बेसिक सवाल था बच्चों। ठीक है दोस्त, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल नंबर है आपके सामने बच्चों छब्बीसवां। जी भाई साहब, इस सवाल को देखिएगा, दो क्वेश्चन मैं आपको और करवाऊंगा इस पे, बेसिक क्वेश्चन इस पे मैंने पिछली क्लास में करवा दिए थे, आपको पढ़ के आना चाहिए। ये बताओ अगला सवाल बनाइएगा राबिन, समझ में आया? ये जो सवाल है बच्चों सीपीओ के पेपर में आया था 2018 में। मुझे आप लोगों से सभी, आप सभी बच्चों से सवाल का आंसर चाहिए, जरा करो। सवाल में यह दिया है यदि a1 बटे b1 बराबर a2 बटे b2 बराबर a3 बटे b3, ये तीनों फ्रैक्शन बराबर है, a1 बटे b1 बराबर a2 बटे b2 बराबर a3 बटे b3, और ये इसकी वैल्यू सवाल में दे रखी है बच्चों 9। तो आपसे पूछा है इसका मान क्या होगा, जरा करो, बनाइएगा, सोच समझ के करने की कोशिश करो मेरे प्यारे भाई, बनाओ। देखो ए वन बटे बी वन बराबर ए टू बटे बी टू बराबर ए थ्री बटे बी थ्री, आपको 9 दे रखा। अगर आप ध्यान से सुनेंगे, ऊपर पांच पांच, यहां देखो छह छह, ये सात सात, ये देखो ना, आप इस ratio को देखो भाई, जो मान ए वन बटे बी वन स्क्वायर का है वही ए टू बटे बी टू स्क्वायर का है। जो ratio ये है सेम वही ratio ये है, सेम वही ratio ये है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही भाई, जो ratio ए वन स्क्वायर से बी वन स्क्वायर का वही ratio ए टू स्क्वायर से बी टू स्क्वायर का है, ये ratio वही ratio ए थ्री स्क्वायर से बी थ्री स्क्वायर का है। अगर ये 9 आ रहा है मेरे दोस्तों, यानी कि ईच ratio की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 9 होनी चाहिए। ये भी 9 होगा, ये भी 9 होगा, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 3 आएगी कि नहीं। ईच, ईच ratio की वैल्यू क्या होगी, 3। भाई ये भी 3 होगा, ये भी 3 होगा, ये भी 3 होगा, इसका स्क्वायर 9, इसका स्क्वायर 9, इसका स्क्वायर 9, ऐड करने पर भी 9 आएगा। मतलब आपके केवल ऑब्जर्वेशन का सवाल है, ईच ratio की जो वैल्यू होगी मेरे प्यारे भाई वो 3 होगी। आपसे पूछा है तो ए वन बटे बी वन कितना आ गया, 3 आ गया। यहां पर तीन गुणा तीन बच्चों 9 आ गया। यहां पर मेरे दोस्तों तीन गुणा तीन गुणा तीन सत्ताईस आ गया, सत्ताईस तीन तीस और नौ उनतालीस, तो उनतालीस इस सवाल का आंसर है बच्चों, सी ऑप्शन करेक्ट है।
ठीक है ना बच्चे, मेरे सभी भाइयों को ये बात अच्छी तरीके से समझ में आई, कोई डाउट नहीं। लास्ट क्वेश्चन करेंगे इस टाइप का, सवाल नंबर 27। करिए बच्चों इस सवाल का क्या आंसर है, देखते हैं कितने बालक कर पाएंगे। बहुत इंटरेस्टिंग क्लास होगी आज की, मजा आएगा। ये बताओ, करो। सवाल में आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। सवाल में ये, ये भी बोला है कि एक्स वाई जेड तीनों ही जीरो से बड़े हैं, तीनों पॉजिटिव हैं। करो बच्चों अब सवाल करिए, सवाल बहुत अच्छा सवाल है जी। सवाल में आपको दिया है, देखो लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप का, ठीक है ना। यदि z बटे x minus two y, z बटे x minus two Y बराबर two z plus x upon two y बराबर two z plus x upon two y बराबर टू एक्स अपॉन जेड। सवाल में आपको ये दिया है, ठीक है। आपसे पूछा है x plus y plus z बटे जेड। देखो ये क्या है, ये तीन इक्वेशन है। ये सवाल तो तभी सॉल्व होगा जब आपके पास एक्स वाई जेड का ratio हो। जब तक एक्स वाई जेड का ratio नहीं बनेगा ये सवाल सॉल्व नहीं होगा। जैसी ratio बनेगा सवाल एक सेकंड में बच्चा सॉल्व हो जाएगा। अब प्यारे बच्चे, अगर ये तीनों फ्रैक्शन बराबर हैं तो क्या करूं मैं? यहां पे एल्जेब्रा की तरह से कैंची गुणा तो करूंगा नहीं, तो मेरे दिमाग में एक ही चीज आती कि अगर ये तीनों फ्रैक्शन बराबर हैं तो इन तीनों का एक बार सम करके देख लेते हैं, अंश में अंश का हर में हर का वो भी बराबर होना चाहिए। अब देखो बेटा, z में दो z जोड़ेंगे थ्री जेड आएगा, x में टू एक्स जोड़ेंगे थ्री एक्स आएगा, तो जाएगा thrice of z plus x. आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझे, आप बोलोगे हाँ जी सर समझे, बहुत बढ़िया आपकी बात को समझे। हर में हर जोड़ेंगे तो माइनस दो वाई से दो वाई कट जाएगा, माइनस दो वाई दो वाई कट जाएगा, नीचे बचेगा मेरे दोस्तों एक्स प्लस जेड। जब ये तीनों बराबर हैं तो ये जो एक्शन अंश में करेंगे वही हम हर में करेंगे। जेड दो z three z x plus two x three x हो गया, नीचे minus two y two y cut जाएगा, एक्स प्लस जेड बचेगा। आप बोलोगे जी सर, तो यहां से मेरे दोस्तों जेड प्लस एक्स से जेड प्लस एक्स कट गया कि एक्स और जेड दोनों ही जीरो से पॉजिटिव बड़े हैं, तो ये z plus x positive number होगा, कट जाएगा। यानी कि हमने पता लगा लिया कि यहां पे ईच फ्रैक्शन की जो वैल्यू है बच्चों, इसका मान भी थ्री है, इसका मान भी थ्री है और इसका मान भी थ्री है। हर एक फ्रैक्शन की जो वैल्यू है वो थ्री है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ratio का कंसेप्ट यहां पे लगा। अब ये आगे सवाल एल्जेब्रा का है। भाई देखो मुझे क्या चाहिए, मुझे एक्स वाई जेड का ratio चाहिए। अगर मैं केवल इन दोनों को पकड़ूं यहां से, इबाद के ratio से, तो मुझे x और z का ratio इजीली मिल जाएगा। भाई यहां से x बटे z कितना आएगा, x बटे z, तो आप कहोगे सर x बटे z आएगा, दो उधर चला जाएगा तीन बटे दो, तो x से z का ratio तीन बटे दो है। यानी कि अगर x का मान तीन है तो z का मान दो है। अगर बेटा यहां से तो दिक्कत होगी, यहां से इजीली निकलेगा। X बटे z कितना आएगा, दो को उधर ले आते तीन बटे दो, तो x से z का ratio तीन बटे दो आ गया मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब मुझे निकालना है बेटा y का मान। Y का मान आप कहीं से भी निकाल सकते हो, चाहे y का मान आप यहां से निकाल लो, y यहां भी है, चाहे यहां से निकाल लो। भाई यहाँ पे हर फ्रैक्शन के लिए थ्री, इसका मान भी थ्री, इसका मान भी थ्री, इसका मान भी थ्री है। मुझे तो यहां से आसान लग रहा है मेरे दोस्तों, यहां से मैं यहां से निकाल लेता हूं मेरे दोस्तों। मतलब किसके बराबर है बच्चों, थ्री के बराबर है। आप बोलोगे हाँ सर ये थ्री के बराबर है। मैं ये चीज कहना चाहता हूं कि अगर x का मान तीन है, z का मान दो है, तो y का मान क्या होगा, निकल जाएगा ना इजीली। भाई x का मान तीन है, z का मान दो है, तो y का मान नहीं निकाल सकते। Z की जगह दो रखो, दो दूनी चार, y का मान तीन, x का मान तीन है। आप बोलोगे हाँ सर बटे टू वाई बराबर थ्री, तो y का जो मान आएगा मेरे दोस्तों यहां से चार तीन सात, सात बटे छह आएगा। तो y की जो वैल्यू है सात बटे छह आ गई। यानी कि अगर x का मान तीन है, z का मान दो है, तो y का मान सात बटे छह आएगा। जब मुझे x और z का ratio पता चल गया, मुझे y का ratio निकालना है, तो जहां y आता है मेरे प्यारे भाई उसको आप लिख लीजिए, x की जगह तीन, z की जगह दो, y की वैल्यू निकल गई सात बटे छह, तो ये x y z का ratio आ गया। आप अच्छा, आप इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो। पूरे ratio को छह से गुणा कर देंगे तो छह तीन अठारह, ratio सात, ratio बारह, ये एक्स वाई जेड का ratio आ गया। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात, एकदम करेक्ट है। आपसे ये पूछा है x plus Y plus Z बटे जेड, ratio देख ratio पूछा है, निकल जाएगा। अठारह सात पच्चीस, पच्चीस प्लस बारह सैंतीस, जेड की वैल्यू कितनी है बारह, तो थर्टी सेवन बाई ट्वेल्व इस सवाल का आंसर है। ऑप्शन नंबर यहां से बी करेक्ट है, सैंतीस बटे बारह। बहुत ही अच्छा सवाल था।